नमस्कार दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। और दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपके लिए लाए हैं वीवो की तरफ से आने वाला वीवो Y51a के बारे में। दोस्तों वीवो की वाई वाई सीरीज़ काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर रही है अपने बेहतरीन फीचर्स के साथ, अपने बेहतरीन लुक के लिए। और यहाँ पर y51a आ चुका है। हालांकि ये फ़ोन काफ़ी समय पहले लॉन्च हुआ था और स्टूडियो कंस्ट्रक्शन की वजह से मैं इसे अनबॉक्स नहीं कर पाया था, लेकिन आज आपके सामने हाजिर हैं इस बेहतरीन से फ़ोन के साथ। तो ओपन कराएंगे भाई बॉक्स को और देखेंगे कि क्या क्या खास रहता है यहाँ पर इस फ़ोन में। लेकिन उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट रहेगी कि भाई चैनल को सब्सक्राइब करेगा और वीडियो पसंद आए तो लाइक करना बिल्कुल मत भूलेगा। ये फ़ोन मेरे को डीकेजी मोबाइल्स की तरफ से मिला है, तो अगर आप इसे परचेज करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको उनके लिंक्स देखने को मिल जाएंगे। तो फटाफट ओपन कराते हैं इस बॉक्स को, देखते हैं क्या खास रहने वाला है यहाँ पर इस बॉक्स के अंदर। तो सबसे पहले तो यहाँ पर वीवो की ट्रेडिशनल पैकिंग से आपको थोड़ी सी हटकर देखने को मिल गई। जो बॉक्स रहता है वो यहाँ पर आपको ब्लू कलर का देखने को मिल जाता है, जो कि ओवरऑल देखने में काफ़ी बेहतरीन लग रहा है। बैक पर कुछ डिटेल्स थी, हाँ तो नॉर्मल सी डिटेल यहाँ पर बैक पर आपको दे रखी थी। पाँच हज़ार एम एच की बैटरी, अठारह वाट की चार्जिंग, फोर्टी एट मेगा पिक्सल का कैमरा, ये गौर करना होगा। अल्ट्रा स्टेबल वीडियो रहेगा, जायरो यहाँ पर आपको दे रखा होता है और साथ में जो है साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट स्कैनर दे रखा होता है। तो ये बैक पर डिटेल आपको दे रखी होती है, तो मैं बताना भूल गया था। यहाँ पर आपको ये जो है सेक्शन देखने को मिल जाता है, जो कि काफ़ी ब्लू ब्लू सा होता है। और यहाँ पर देखने को मिल जाती है जो है ये एक सिम इजेक्टर पिन और ये कुछ बेसिक सा पेपर वर्क। तो खैर इसका कोई खास यूज़ नहीं होता है, आप अपने हिसाब से देख सकते हो। बाकी सिम इजेक्टर पिन का तो यूज़ क्या है आपको पता है। और केस कवर को अगर देखा जाए तो ओवरऑल क्वालिटी वाइज यहाँ पर ठीक ठाक रहेगा, लेकिन समय के साथ साथ पीला पड़ जाएगा, इसका कुछ किया जा नहीं सकता है। तो यहाँ पर ये चीज़ काफ़ी इंटरेस्टिंग लगेगी आपको। इसके बाद अगर हम बात करते हैं और कुछ तो है नहीं यहाँ पर। इस फ़ोन के बारे में डिटेल से बात करेंगे, लेकिन उससे पहले एक बार एसेसरीज़ पर भाई गौर कर लेते हैं। कुछ स्टिकर्स मिल जाते हैं जिनका कोई काम होता नहीं, वारंटी पर्पज़ यूज़ होते हैं, संभाल के रखना पड़ेगा आपको इनको भी। और चार्जर यहाँ पर काफ़ी भारी भरकम सा देखने को मिल गया और वीवो से जो वीवो का ट्रेडिशनल चार्जर आता था उससे थोड़ा सा हटकर इसकी डिज़ाइन है, एकदम लंबाई में चार्जर दे रखा होता है। और आउटपुट रेटिंग अगर देखी जाए तो यहाँ पर फाइव वोल्ट टू एम्पियर और नाइन वोल्ट टू एम्पियर की होती है। थोड़ा सा वेटेड रहता है ये चार्जर, अट्ठारह वाट की फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट मिल जाता है, पाँच हज़ार एम एच की बैटरी और अट्ठारह वाट की चार्जिंग है। दोनों कॉम्बिनेशन काफ़ी परफेक्ट रहते हैं। हालांकि थोड़ा और बेहतर देखने को मिलता, पच्चीस वाट मिल जाता तो और मज़ा आ जाती, लेकिन खैर काम चल जाएगा क्योंकि बहुत हाई बजट रेंज तो ये फ़ोन है नहीं। इसके बाद बॉक्स में एक चीज़ बड़ी कमाल की रहेगी, लेकिन उसके पहले बात कर लेते हैं जो है हम यहाँ पर टाइप सी केबल के बारे में। दोस्तों इस केबल की अगर हम बात करते हैं तो बहुत अच्छी रहती है, क्योंकि जनरली अगर हम वाई सीरीज़ की बात करें वीवो की तो वहाँ पर वो माइक्रो यूएसबी का सपोर्ट देते हैं, लेकिन यहाँ पर आपको ये प्यारी सी छोटी सी टाइप सी केबल देखने को मिल गई है, जिसकी मैं यहाँ पर तारीफ़ करूँगा। तो ये ओवरऑल क्वालिटी वाइज ठीक ही रहेगी आपकी, वीवो की है भाई, ओरिजिनल एसेसरीज है, तो यहाँ पर कोई डाउट वाली बात नहीं है। और कमाल की चीज़ यहाँ पर आपको बॉक्स के अंदर से देखने को मिल जाती है, जो कि ये रहती है। दोस्तों ये रहते हैं आपके वीवो की तरफ से आने वाले ये प्यारे से ईयरफोन्स, जो कि बेहतरीन क्वालिटी के साथ आपको वीवो डिलीवर कराता है। और कुछ चीज़ें वीवो ने नहीं बदली हैं जिसकी मैं यहाँ पर तारीफ़ करूँगा, वो एक बड़ी चीज़ रहती है, एक बड़ा पॉइंट रहता है, वो रहता है यहाँ पर ईयरफोन। तो यहाँ पर इसकी क्वालिटी आपको काफ़ी बेहतरीन देखने को मिलेगी और ओवरऑल बहुत अच्छी चीज़ मिल जाती है आपको बॉक्स के अंदर, नहीं तो आपको अलग से खरीदनी पड़ेगी। हालांकि आजकल तो ईयरबड्स का ज़माना आ चुका है, लेकिन यहाँ पर अगर आपको ये जो है ईयरफोन देखने को मिल जाती है तो कहीं ना कहीं आपको फ्री में मिल रहा है, तो भाई मज़े करना तो एकदम बनता है। तो भाई कमेंट करके बताओ कि आपको इसकी क्वालिटी कैसी लगती है। तो फिलहाल अभी सामान को साइड कराते हैं, उसके बाद फ़ोन के बारे में डिटेल से बात करेंगे। यकीनन आप इसे देखना चाह रहे होंगे क्योंकि, क्योंकि काफ़ी कमाल का लुक है इसका। लेकिन उससे पहले साइड कराते हैं, यहाँ पर टेबल को खाली करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर मैंने इस फ़ोन को सेटअप करा लिया है। तो सबसे पहले भाई बात करना बनता है एक बार इसकी डिस्प्ले के बारे में कि भाई डिस्प्ले कैसी होने वाली है। तो सबसे पहले तो यहाँ पर मैं कहूँगा 6.58 इंचेस का यहाँ पर जो साइज़ रहता है वो है। और ओवरऑल क्वालिटी देखते हैं, I P S L C D panel है, बहुत हाई स्टैंडर्ड आप इसे नहीं कहेंगे, लेकिन फुल एच डी प्लस का रेजोल्यूशन देखने को मिल गया है। ये अपने आप में एक कमाल की बात है और काफ़ी बेहतरीन क्वालिटी मैं तो कहूँगा डिस्प्ले की बना देता है इसका फुल एच डी प्लस का रेजोल्यूशन, जो कि मैं समझता हूँ कि इस रेंज में आपके लिए बहुत बेहतर रहेगा। तो अगर आप इसकी डिस्प्ले के बारे में सोच रहे हैं कि भाई कैसी होने वाली, तो भाई बहुत कमाल की होने वाली है, जैसे कि मेरे व्यूज़ हैं। हालांकि यहाँ पर मैंने ब्राइटनेस अभी कम करा कर रखी हुई है, तो अगर मैं ब्राइटनेस बढ़ा लेता हूँ तो आपको अच्छी खासी यहाँ पर ब्राइटनेस भी देखने को मिल गई है। तो इसे थोड़ा सा अभी कम ही रखते हैं फिलहाल, जिससे कि आप इसे सही से देख पाएँ। इसके बाद अगर हम भाई बात करते हैं, भाई फुल एच डी प्लस का रेजोल्यूशन है तो पिक्सल डेंसिटी तो आपको कमाल की देखने को मिलेगी। तो यहाँ पर होती है 401 पिक्सल पर इंचेस की, जो कि काफ़ी बेहतर मान के आप चल सकते हैं। तो ओवरऑल पिक्सल डेंसिटी के मामले में तो बहुत बेहतर रहती है, लेकिन स्क्रीन टू बॉडी रेशियो भी बहुत कमाल का रहता है। यहाँ पर आपको स्क्रीन टू बॉडी रेशियो 84.5% का दे रखा होगा, जो कि बहुत बेहतर आप मान के चल सकते हैं। और मैं तो ये बल्कि यहाँ पर कहूँगा कि अगर आप स्क्रीन पर गौर करेंगे तो यहाँ पर जो बेजल्स हैं लगभग ना के बराबर हैं, नीचे की तरफ भी बहुत पतले से बेजल्स दे रखे होते हैं और ऊपर की तरफ आपको वाटर ड्रॉप नॉच दे रखी होती है। इस वाटर ड्रॉप नॉच में आपको मिल जाता है 16 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा। तो इसकी क्वालिटी के बारे में आगे जाकर बात करेंगे, लेकिन फिलहाल इसके लुक के बारे में बात करते हैं। तो ओवरऑल देख रहे होंगे कि प्या-, काफ़ी प्यारी सी डिस्प्ले है। यहाँ पर आपको जो है वॉल्यूम कीज़ देखने को मिल जाती हैं और साथ में side mounted fingerprint scanner plus power button, यहाँ पर ये तीनों चीज़ें रहती हैं। दूसरी तरफ आपको जो है एकदम नीट एंड क्लीन दे रखा है, कुछ नहीं दे रखा है मतलब। और ऊपर की तरफ आपको जो है एक डेडिकेटेड सिम स्लॉट के ऑप्शन है और साथ में जो है आपको एक सेकेंडरी माइक दे रखा होता है नॉइस कैंसिलेशन के लिए। इसके बाद अगर हम नीचे की तरफ देखेंगे तो टाइप सी पोर्ट है, ऑडियो जैक है, एक छोटा सा माइक है और साथ में ये आपको स्पीकर्स दे रखे होते हैं। तो ये चीज़ रहती है जहाँ पर आपको एकदम ट्रेडिशनल हिसाब किताब देखने को मिल जाता है वीवो का, लेकिन कमाल की चीज़ यहाँ पर इसके बैक में रहेगी। यहाँ पर आपको जो बैक दे रखा है, हालांकि यहाँ पर प्लास्टिक बैक ही है, लेकिन अगर आप देखेंगे तो ओवरऑल देखने में बड़ा प्यारा आ रहा है। जनरली मेरे को डुअल टोन और चमकने वाले इस टाइप के बैक नहीं पसंद है, लेकिन यहाँ पर वीवो की एक चीज़ इसे बड़ा खास बना रही है, उसके बारे में भी डिटेल से बात करेंगे, लेकिन यहाँ पर ओवरऑल अगर आप देखेंगे इसके कलर को तो बहुत प्यारा आपको देखने को मिल जाएगा। तो अगर आप इसे दूर से इस्तेमाल करते हैं कुछ इस तरीके से अगर आप पकड़ते हैं तो बड़ी ही एकदम क्लासिकल वाली फीलिंग आने वाली है। मतलब आपको premium class product budget range में देखने को मिल जाता है, जैसा कि मैं, मैं सोच पा रहा हूँ। साथ ही अगर हम इसके कैमरा कटआउट की बात करते हैं तो यहाँ पर भी आपको एकदम यूनिक सा स्टाइल दे रखा है। ये चीज़ मैं कहता हूँ कि वीवो ने काफ़ी बेहतर किया है, क्योंकि आजकल एकदम पैटर्न बन सा गया है ब्रांड्स का, वो एकदम लगभग कभी चाकोर कभी रेक्टेंगल शेप में इस तरीके से कैमरा देती है, लेकिन यहाँ पर एकदम जो है अलग सा सेटअप दिया गया है वीवो द्वारा, जो जिसको मैं काफ़ी अप्रिशिएट करता हूँ। साथ में यहाँ पर जो 48 मेगापिक्सल का इसका सेंसर है वो काफ़ी बड़ा सा दे रखा है आपको यहाँ पर, तो ये चीज़ भी देखने में बहुत बेहतरीन लगती है। यहाँ पर आपको ट्रिपल कैमरा सपोर्ट ही दे रखा है, जो कि आपके 48 प्लस 8 प्लस 2 मेगापिक्सल के रहेंगे। यहाँ पर 8 मेगापिक्सल के आपको अल्ट्रा वाइड एंगल लेंसेज देखने को मिलते हैं। डेप्थ सेंसिंग यहाँ पर आपको नहीं दे रखा है, बाकी दो दूसरा 2 मेगापिक्सल का सेंसर है वो आपका माइक्रो लेंसेज है। तो ये चीज़ आपको यहाँ पर देखने को मिल जाती है, जो कि इसके कैमरे में आप गौर कर सकते हैं। नीचे की तरफ नीचे की तरफ आपको यहाँ पर वीवो की ब्रांडिंग दे रखी होगी। तो फटाफट एक बार फ़ोन के अंदर चलते हैं, देखते हैं कि भाई अंदर आपको क्या-क्या देखने को मिलने वाला है। तो सबसे पहले अगर हम भाई जाते हैं और देखेंगे जाकर अबाउट फ़ोन सेक्शन में, तो ये रही इसकी सेटिंग भाई। और सेटिंग में जाने के बाद भाई अबाउट फ़ोन में आपको बहुत सारी डिटेल्स देखने को मिल जाएंगी। अ, सबसे पहले अगर हम बात करते हैं यहाँ पर वेरिएंट्स की, तो यहाँ पर सिंगल वेरिएंट ही आपको मिलता है, वो रहता है आपका आठ एक सौ अट्ठाईस का, जिसकी प्राइस लगभग सत्रह से अट्ठारह के बीच में रहेगी। अ, अगर आप इसकी करंट प्राइस जानना चाहते हैं, लेटेस्ट प्राइस जानना चाहते हैं, तो उसके लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखने को मिल जाएंगे। यहाँ पर डिवाइस वगैरह की डिटेल दे रखी है। और प्रोसेसर की बात करी जाए तो यहाँ पर प्रोसेसर आपको अ, एवरेज प्रोसेसर आप कह सकते हैं, स्नैपड्रैगन छः सौ बासठ दे रखा है, जो कि एड्रीनो 610 के सपोर्ट के साथ आता है। और नैनो रिव्यू वेबसाइट पर अगर हम इसकी रेटिंग देखेंगे तो ये आपको जो है 34 की देखने को मिल जाती है। सी ग्रेड प्रोसेसर इसे मार्क किया गया है, जो कि एवरेज आप मान के चल सकते हैं, लेकिन बहुत ज़्यादा गेमिंग अगर आप इसे सोच के चल रहे हैं तो थोड़ा सा आपको इससे बचना होगा। बाकी नॉर्मल यूज़र्स के लिए बहुत बेहतर है। इसके बाद अगर हम बात करते हैं तो यही सारे फीचर्स आपको देखने को मिल जाते हैं। एनएफसी का सपोर्ट यहाँ पर आपको देखने को नहीं मिला है, ये चीज़ आपको थोड़ा सा गौर करनी होगी। इसके बाद अगर हम लोग चलकर देखते हैं कि भाई यहाँ पर आपको दो कलर ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं, एक तो आपका टाइटेनियम स्फीयर और दूसरा आपका क्रिस्टल सिम्फनी। ये दो कलर ऑप्शन में आप इसे परचेज कर सकते हैं। साथ ही दोस्तों यहाँ पर अब भाई एक बार कैमरे की बात करनी होगी, लेकिन मैं सोच रहा हूँ उससे पहले एक बार इसका वेट चेक कर लेता हूँ, क्योंकि भाई पाँच हज़ार एम एच की बैटरी है, तो ऐसे में भाई आ, इसका वज़न क्या होने वाला है ये अपने आप में एक पॉइंट रखेगा। तो यहाँ पर मैं जो है इसका वज़न चेक करने जा रहा हूँ और देखूँगा कि भाई क्या इसका वेट होने वाला है। और वन नाइन्टी टू ग्राम, मेरे को ऐसा लगता है जनरली पाँच हज़ार एम एच के फ़ोन आप हो सकता है ना देख पा रहे हो, 193, 192 के आसपास आप इसे मान सकते हैं। जनरली जो पाँच हज़ार एम एच के फ़ोन होते हैं वो 200 ग्राम जो है क्रॉस कर जाते हैं और ऐसे में आपको ये फ़ोन देखने को मिल जाता है 192, 193 ग्राम के आसपास। तो आप मान के चल सकते हैं कि काफ़ी लाइट वेट रहेगा इस हिसाब से। तो ये पॉइंट आपको थोड़ा सा नज़र पर रखना होगा, जो कि पॉइंट गौर करने लायक है। तो काफ़ी लाइट वेट रहता है, काफ़ी पतला भी है और ग्रिप की अगर बात करते हैं तो अच्छी ग्रिप दे रहा है। हालांकि जिनके हाथ छोटे हैं उनको थोड़ी सी प्रॉब्लम हो सकती है, बाकी उसका खैर कुछ किया नहीं जा सकता है क्योंकि लगभग एक स्टैंडर्ड साइज़ जो रहता है चौड़ाई में वो लगभग यही होता है। तो उस हिसाब से फ़ोन बहुत अच्छे से ग्रिप करता हुआ आपको नज़र आएगा। तो भाई पाँच हज़ार M H with eighteen watt fast charging और वजन में भी है हल्का, यानी कि तीनों चीज़ें आपको कमाल की देखने को मिल गई हैं यहाँ पर। तो उसके बाद अब हम लोग जाते हैं भाई डिस्कस करते हैं एक बार इसके कैमरा के बारे में। तो कैमरा के लिए तो हम आपको अभी आगे जाकर सैंपल दिखाएंगे, कुछ वीडियो फुटेज वगैरह भी दिखाएंगे, लेकिन उससे पहले भाई एक बार बात करना बनता है भाई इसकी नॉर्मल भाई कंडीशन में क्या रहती है। तो यहाँ पर अभी हम जाते हैं फ्लावर पॉट पर फोकस करते हैं भाई कैमरे को और देखते हैं भाई शार्पनेस तो कमाल देखने को मिल रही है। और शार्पनेस के बाद अगर हम भाई बात करते हैं, एक चीज़ मैं यहाँ पर भाई कोट करना चाहूँगा कि बहुत कम ऐसे कैमराज होते हैं जो कि ओरिजिनलिटी को प्रेफर करते हैं और यहाँ पर मेरे को इस कैमरा से ये चीज़ देखने को मिली है, जिसके लिए मैं कहूँगा कि यहाँ पर कमाल की क्वालिटी आपको देखने को मिल जाती है नॉर्मल सिचुएशन में। अभी मैंने 48 मेगापिक्सल ऑन नहीं किया है और इस सिचुएशन में अगर आपको ये शार्पनेस देखने को मिलती है तो मैं तो कहूँगा कि आपको 48 मेगापिक्सल की ज़रूरत पड़ने ही नहीं वाली है। तो इस चीज़ को आपको थोड़ा सा गौर करके चलना होगा। बहुत कमाल की शार्पनेस है, बहुत कमाल की जूमिंग क्वालिटी है। साथ ही साथ अगर आप यहाँ पर नज़र डालेंगे तो कलर्स भी बड़े ओरिजिनल रहते हैं जो कि इसे खास बनाते हैं। तो ये चीज़ मेरे को बहुत इंटरेस्टिंग लग रही है यहाँ पर। साथ ही यहाँ पर अगर हम मोर में जाएंगे तो 48 मेगापिक्सल का आपको एक अलग से ऑप्शन दे रखा है, तो इसका भी एक टेस्ट कर लेते हैं। तो थोड़ा दूर पे वॉल की फ़ोटो को क्लिक करते हैं और उसके बाद भाई चर्चा करेंगे कि भाई इसकी क्वालिटी कैसी रहती है भाई 48 मेगापिक्सल पे। तो भाई फ़ोटो हो गई है क्लिक और ऐसे में भाई इसके सैंपल को अगर हम चेक करेंगे 48 मेगापिक्सल कमाल की क्वालिटी भाई। यहाँ पर बुक रखी है चेतन भगत की और यहाँ पर एक एक चीज़ आप डिटेल में जाकर पढ़ सकते हैं। काफ़ी डिस्टेंस है यहाँ पर दीवार की, उसके बावजूद भी क्वालिटी काफ़ी बेहतरीन आपको देखने को मिल गई है। तो मैं तो कहूँगा कि अपने आप में एक कमाल चीज़ है ये। तो ओवरऑल यहाँ पर 48 मेगापिक्सल आपको बेहतरीन परफॉर्मेंस देता हुआ दिखाई देगा, लेकिन अगेन मैं वही कहूँगा कि कलर्स काफ़ी ओरिजिनल रहते हैं, इस बात की मैं तारीफ़ करूँगा। इसके बाद एक बार नॉर्मल हम लोग सेल्फी को भी क्लिक कर ही लेते हैं, यहाँ पर सेल्फी को भी देखते हैं कि भाई इसकी परफॉर्मेंस क्या रहेगी। तो भाई ये हो गया क्लिक और इसकी क्वालिटी अगर हम देखते हैं तो ओवरऑल 16 मेगापिक्सल का भाई सेंसर है और ऐसे में इसकी क्वालिटी काफ़ी अच्छी आ रही है। हालांकि शार्पनेस यहाँ पर एवरेज एवरेज टाइप रहती है, बहुत हाई क्वालिटी आप नहीं कहेंगे यहाँ पर, लेकिन कलर भाई बहुत प्यारे आ रहे हैं। ओरिजिनलिटी की प्रेफरेंस मेरे को काफ़ी इंटरेस्टिंग लग रही है यहाँ पर इसके कैमरे में, तो यहाँ पर मैं इसकी तारीफ़ करूँगा। ओवरऑल कलर ठीक ठाक आपके यहाँ पर रहते हैं, बल्कि बहुत प्यारे रहते हैं, इस चीज़ की मैं तारीफ़ करूँगा। बाकी शार्पनेस थोड़ी सी एवरेज एवरेज टाइप, टाइप आप इसे मान के चल सकते हैं। जूमिंग क्वालिटी भी आपको ठीक ठाक ही देखने को मिल गई है, कोई डाउट वाली बात नहीं है वहाँ पर, और काफ़ी बेहतरीन रहता है यहाँ पर इसका सेल्फी कैमरा भी। तो मैं यहाँ पर कहूँगा कि भाई कैमरे के मामले में तो ये फ़ोन एक नंबर है, कोई सोचने वाली बात नहीं है। प्रोफेशनल क्वालिटी कैमरा है, ऑनलाइन स्टडी, यूट्यूब में वीडियोस बनाना, व्लॉगिंग करना, इसमें इसका इस्तेमाल आसानी से किया जा सकता है। जायरो का सपोर्ट भी है यहाँ पर, आपकी वीडियो फुटेज काफ़ी स्टेबल रहेगी। अभी यहाँ पर आप जो है इसके कुछ पिक्चर सैंपल को देख रहे होंगे, यहाँ पर मैंने कुछ फ़ोटोज़ वगैरह ली थी और ऐसे में आप देख रहे होंगे कि कलर्स वगैरह तो काफ़ी प्यारे आ ही रहे हैं और ओवरऑल क्वालिटी काफ़ी खूबसूरत रहती है यहाँ पर। फिलहाल अभी देखते हैं इसकी कुछ वीडियो सैम्पल्स, उसके बाद बात करेंगे कि ये फ़ोन का कैमरा आपके लिए कहाँ पर स्टैंड करेगा और आपको ये फ़ोन लेना चाहिए या नहीं। तो दोस्तों यहाँ पर अभी आप रिकॉर्डिंग देख रहे हैं इसके बैक कैमरा से, और ऐसे में यहाँ पर जो इसका सेंसर होता है काफ़ी बेहतरीन तरीके से परफॉर्मेंस करता हुआ आपको दिखाई देगा। ओवरऑल इसकी क्वालिटी काफ़ी अच्छी रहती है, कलर्स को बहुत अच्छी तरीके से मैनेज कर रहा है, जिसकी मैं यहाँ पर तारीफ़ करूँगा। एक्स्ट्रा ब्राइटनेस देखने को यहाँ पर नहीं मिली है, कहीं ना कहीं इसका कैमरा ओरिजिनलिटी को प्रेफर कर रहा है, ये चीज़ मेरे को काफ़ी इंटरेस्टिंग लगी है यहाँ पर। तो कमेंट करके बताइएगा कि भाई आपको इसकी क्वालिटी कैसी लगी है। फिलहाल अभी हम लोग चलते हैं सेल्फी कैमरे की तरफ और उसकी क्वालिटी को जज करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर सेल्फी की अगर आप क्वालिटी देखेंगे तो काफ़ी हद तक आपको वैसी ही लगेगी जैसे कि आपको बैक कैमरा से देखने को मिल रही थी। हालांकि सेंसर में काफ़ी बड़े अंतर हैं, लेकिन मैं यहाँ पर यही कहना चाहूँगा कि कलर्स बड़े प्यारे आ रहे हैं। एक ओरिजिनलिटी जो होती है जो कि कैमरा को बनाती है, वो चीज़ मेरे को यहाँ पर देखने को मिल रही है। साथ ही जायरो जो मिल गया है, जिसकी वजह से आपको काफ़ी फुटेज जो है स्टेबल देखने को मिल जाएगी, बहुत ज़्यादा शेक नहीं देखने को मिलेगा। मैं हाथ से ही पकड़े हूँ, किसी भी तरीके का कोई गिम्बल यूज़ नहीं है, इसके बावजूद भी फुटेज काफ़ी स्टेबल है। इस चीज़ की मैं यहाँ पर तारीफ़ करूँगा। तो आप बताओ भाई कैसी लगी है आपको इसकी ये वीडियो क्वालिटी।
दोस्तों एक छोटा सा पॉइंट रहता है इस फ़ोन के बारे में जिसके बारे में डिस्कस करना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है, जो कि इनके फिंगरप्रिंट स्कैनर और फेस लॉक को लेकर रहता है। तो दोस्तों चेक कर लेते हैं कि भाई क्या खास होने वाला है। सबसे पहले फिंगरप्रिंट स्कैनर की बात करेंगे और दोस्तों जैसे ही यहाँ पर लगाते हैं काफ़ी क्विक रिस्पॉन्स है, जैसा कि आपने अभी देखा, और मतलब टच आपने कराया नहीं, काफ़ी तेज़ी से ओपन होता है, एक एनिमेटेड तरीके से होता है, जैसे कि आप यहाँ पर फील कर पा रहे होंगे। जैसे आपने लगाया मतलब तुरंत खट से ओपन हो जाता है, कोई डिले आपको देखने को नहीं मिला है। ये चीज़ मेरे को काफ़ी इंटरेस्टिंग लगी है। फेस अनलॉक की बात करते हैं कि भाई फेस अनलॉक कैसा होने वाला है। तो दोस्तों जैसे ही आप इसे अपने फेस के सामने लाते हैं, मतलब आप लाए वो फ़ोन ओपन हुआ, बहुत फास्ट रहता है, कोई डिले मेरे को फील नहीं हो रहा है यहाँ पर। एक बार फिर से इस चीज़ को करके देखते हैं। जैसे आप अपने सामने लाते हो, मतलब आप सामने लाए, डिस्प्ले तभी जलती है जब आपका फ़ोन ओपन हो जाता है। ये चीज़ मेरे को काफ़ी इंटरेस्टिंग लगी है इस फ़ोन में। तो फिलहाल अभी आगे मूव करते हैं, देखते हैं कि और क्या खास रहता है इस फ़ोन में आपके लिए।
तो दोस्तों यहाँ पर अभी आपने जज करी होगी इसकी क्वालिटी को, और ओवरऑल अगर हम बात करते हैं भाई कैमरा के बारे में तो बहुत कमाल का है अपने आप में। तो इसका एक कंपैरिजन मैं सोच रहा हूँ यहाँ पर ओप्पो का A54 के साथ कराऊँ, क्योंकि प्राइस में एक हल्का सा अंतर है और ऐसे में देखते हैं कि दोनों फ़ोन कहाँ पर स्टैंड करते हैं। क्या ऐसा तो नहीं है कि यहाँ पर आप कम प्राइस में भी आपको वो फीचर्स देखने को मिल जाएंगे जो यहाँ पर ज़्यादा प्राइस में देखने को मिलते हैं। तो इसके लिए आपको चैनल को सब्सक्राइब करना होगा, नोटिफिकेशन बेल को दबाना होगा, जिससे कि आपको वो नोटिफिकेशन मिल जाए जब भी मैं इसका कंपेरिजन बनाऊँ। लगभग एक से दो दिन बाद आपको वो देखने को मिल जाएगा। फिलहाल अभी यहाँ पर फाइनल कंक्लूजन पर चलते हैं और देखते हैं कि भाई इसकी क्वालिटी कहाँ पर स्टैंड कर रही है, आपके लिए कैसा रहेगा। तो डिस्प्ले के बारे में तो मैं कहूँगा कि आपको कोई दिक्कत नहीं आने वाली है, और जिस प्राइस रेंज में ये फ़ोन है हो सकता है आपको अदर ब्रांड्स में उसमें सुपर एमोलेड देखने को मिल जाए, लेकिन यहाँ पर I P S L C D panel ultimate performance दे रहा है, काफ़ी बेहतरीन जूमिंग क्वालिटी है, स्क्रीन टू बॉडी रेशियो भी बहुत अच्छा है, पिक्सल डेंसिटी भी अच्छी है। तो ऐसे में मैं कहूँगा कि ठीक रहता है इसका, मतलब इसकी डिस्प्ले के हिसाब से कोई दिक्कत नहीं आने वाली है। कैमरा के मामले में ऑलरेडी मैं बहुत तारीफ़ कर चुका हूँ, तो उसके लिए तो मैं कुछ नहीं कहूँगा। ओवरऑल अगर हम यहाँ पर प्राइस को देखते हैं तो प्राइस सत्रह से अट्ठारह हज़ार रुपये के आसपास इसकी बैठ जाती है। तो मेरे को ऐसा लगता है कि प्राइस के मामले में थोड़ा सा ये फ़ोन मेरे को ओवर प्राइस लग रहा है। यहाँ पर चूँकि प्रोसेसर सी ग्रेड है, आपका स्नैपड्रैगन छः सौ बासठ है, और ऐसे में प्राइस थोड़ा सा मेरे को लगता है कि कम होता तो शायद इस फ़ोन में और मतलब कमाल की चीज़ ऐड हो जाती। तो मेरे को ऐसा लगता है कि ये फ़ोन अपने आप में एक यूनिक चीज़ होता। तो आप मेरे को कमेंट करके बताइएगा कि आपको इसकी प्राइस रेंज से अगर कोई दिक्कत है तो आप मेरे को कमेंट करके बता सकते हैं कि आपको हिसाब से स्नैपड्रैगन छः सौ बासठ है तो इसकी प्राइस क्या होनी चाहिए। साथ ही लुक वाइज तो ये काफ़ी बेहतरीन लगता है, इसमें कोई सोचने वाली बात नहीं है। और मैं तो ये कहूँगा कि ये अपने आप में एक काफ़ी यूनिक फ़ोन है लुक के मामले में, जहाँ पर कैमरा सेटअप आपको बड़ा ही प्यारा दे रखा है। तो कमेंट करके आप भी अपनी राय बताइएगा कि आपको ये वीडियो कैसी लगी है, ये फ़ोन कैसा लगा है। साथ ही अगर आप इसे खरीदना चाहते हैं तो इसके लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखने को मिल जाएंगे, इसके प्राइस वगैरह की भी इन्फॉर्मेशन आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखने को मिल जाएगी। आज की इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलते हैं आपको कुछ बेहतरीन unboxing के साथ। तब तक के लिए नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम।